हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आपका मेरे चैनल Rudra Education में बहुत स्वागत है। और मेरी वही हमेशा की तरह एक दरख्वास्त की शेयर करना ना भूलें अपने दोस्तों के साथ। और आज का जो टॉपिक है उसमें मैं बहुत सारे अच्छे अच्छे कंटेंट्स को आज प्रोवाइड करने वाला हूँ आपको। बहुत अच्छे अच्छे आपको इनोवेटिव कंटेंट्स मिलेंगे और आपके एग्जाम के लिए भी बहुत ही ज़्यादा एग्जाम ओरिएंटेड रहेंगे सारे ही। कुछ हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, कुछ जियोग्राफी से रिलेटेड बहुत सारी बातें हम लोग लिंक करके बात करेंगे, हिंदी इंग्लिश दोनों के समायोजन के साथ बात करेंगे। तो देखिए हम लोग आगे चलते हैं टॉपिक के लिए, और शेयर करना, do share it, है ना, अपने दोस्तों को साथियों को ज़रूर बताएं। Thank you. देखिए हम लोग आगे चलते हैं। तो देखिए सबसे पहले जो एज, एज यूजुअल जो मेरा, अ, सेक्शन रहता है कि मैं सबसे पहले तो ये डिस्कस करना चाहता हूँ कि जो बहुत अच्छे अच्छे आंसर्स दिए हैं, तो गुलशन मेहरा जो इन्होंने आंसर दिया है, एक क्वेश्चन पूछा गया था कि जो मिशन सागर है वो 10 मई 2020 को शुभारंभ किया गया है ना, और भारतीय नौसेना के जहाज केसरी की तैनाती की गई इसमें, और दो मेडिकल सहायता टीम खाद्य वस्तुओं को एच सी क्यू हाइड्रोक्लोरोक्विन नाम की जो गोलियां हैं जो कि मलेरिया में दी जाती थी, है ना, मलेरिया में दी जाती हैं आज भी, और इसको जो है ना डोनाल्ड ट्रंप ने बहुत ज़्यादा जो है प्रेस किया था कि भाई भारत जो है हमको ये दवाइयाँ दे, क्योंकि जो है कई जगह जर्मनी और इटली में ना इसमें देखा गया कि है ना ये दवाइयाँ बहुत अच्छी कारगर साबित हुई। तो जो है मिशन सागर जो है वो पाँच देशों को जो है H, H C Q hydrochloroquine गोलियों सहित कोविड की दवाइयाँ जो आयुर्वेदिक दवाइयाँ हैं उनको मालदीव, मॉरिशस, सेशेल्स, मेडागास्कर और कॉमरोस, इन देशों में जो है, जो कि हिंद महासागर के देश हैं। देखो भारत हिंद महासागर के देशों के साथ अच्छा संबंध इसलिए बनाना चाहता है क्योंकि चीन की जो स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स पॉलिसी है कि भारत को जो है ना हिंद महासागर में घेरने की जो पॉलिसी है उसके ऊपर क्या है एक तरह से कंट्रोल पाया जाए। तो कहीं ना कहीं ये एक तरह का डिप्लोमेटिक स्टैंड है भारत का कि भारत जो हिंद महासागर के देश हैं उनके साथ क्या है बहुत अच्छे संबंध और ऐसे आपातकाल समय में अच्छे संबंध रखना चाहता है। तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी, सब चीज़ के पीछे कुछ ना कुछ कारण होता है, है ना। तो फिनलैंड जो है इसकी राजधानी हेलेंस्की है, वेरी करेक्ट, करेंसी यूरो है। लेकिन याद रखना फिनलैंड के जो दो पास के देश हैं नॉर्वे और स्वीडन, उनकी जो करेंसी है वो है क्रोन्स या क्रोनर्स भी बोलते हैं ना। तो फिनलैंड जो है ये एक रशिया से लगता हुआ एक देश है, राइट। तो देखिए ललित भारद्वाज ये बहुत अच्छे स्टूडेंट है, बहुत अच्छी तैयारी करते हैं, मेरे अच्छे स्टूडेंट रहे हैं। इन्होंने बोला है nice videos, keep it up, thank you very much Lalit Bhardwaj. आप इसी तरह से टेस्टिमोनियल जरूर लिखते रहेंगे, है ना, thank you. और देखो मैंने पिछले लेक्चर में गलती से टर्म बोल दिया था, देखो बहुत कॉमन है कि जो कारगिल वार है वो 1999 में है, 1998 में मैंने बोल दिया था वो, it is, it was by mistake. 1998 में तो हमने पोखरण में सेकंड परीक्षण किया था ऑपरेशन शक्ति के तहत, राइट, ऑपरेशन शक्ति के तहत। और इसीलिए 11 मई को हम लोग नेशनल टेक्नोलॉजी डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं, है ना। तो देखिए और आगे क्या-क्या हैं बातें वो देख लेते हैं, हमारे अच्छे स्टूडेंट्स ने क्या-क्या बताई है।
अब देखिए यहाँ पर जो है ये विजेंद्र सिंह जी बता रहे हैं कि मोनाको जो है, मोनाको दुनिया का दूसरा सबसे छोटा देश है। सबसे छोटा देश कौन सा है? Vatican city. और वेटिकन सिटी और ईरान दोनों में ही थियोक्रेसी है, मतलब धर्म का शासन चलता है। Thank you very much, it's it's my favourite song. मैं आपको समय समय पर क्या एंटरटेन भी करता रहूँगा ताकि कई बार आपको मोनोटोनी ना हो जाए कंटेंट में, इसलिए मैं कई बार बीच में अकॉर्डिंगली जो है ना सॉन्ग्स वगैरह बीच में प्रोवाइड करता रहूँगा। ये मैंने Current Affairs में आपको बताया था, thank you again, कि मोहम्मद अलवी जो हैं he is PM of Iraq के भी हाल ही में प्राइम मिनिस्टर बने हैं, और ये जो इराक इंटेलिजेंस है, इराक की जो इंटेलिजेंस है उसके हेड थे पहले, है ना। और thank you very much again Harendra ji, है ना, और इन्होंने बहुत अच्छे आंसर दिए हैं। सतलज रिवर जो है, मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था लास्ट लेक्चर में, 9 और 10 मई के लेक्चर में, कि सतलज नदी जो है वो भारत में कहाँ से प्रवेश करती है, तो वो शिपकिला पास, शिपकिला पास है ना, शिपकिला पास हिमाचल प्रदेश से ये प्रवेश करती है ना। कल मैंने आपको उत्तराखंड के तीन नीति, माना और लिपुलेख दर्रों के बारे में बताया था। दर्रे मतलब पास, ऐसी भूमि जो पर्वतों पर है लेकिन पर्वतों का ढाल होता है वहाँ पर और वहाँ से आसानी से जाया जा सकता है, है ना। पासेस का मतलब जहाँ पर रास्ता बनाया जा सके, कंपैरेटिवली वो निम्न भूमि होती है, मतलब ऊंचाई उसकी कम होती है, तो वही पासेस या दर्रे कहलाते हैं। तो देखिए, और शतुद्री जो है सतलज का पुराना नाम था, सतलज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नदी है, है ना। पंजाब की जो पाँच नदियाँ उसमें सतलज का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, है ना। तो देखिए अब लोग हम लोग आगे चलते हैं। तो देखिए एक प्रश्न है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अभी पिछले दिनों में कोविड नाइन्टीन तो चल ही रहा है, साथ में एक African swine fever, African swine fever, और असम जो राज्य है यहाँ पर अफ्रीकन स्वाइन फीवर हो गया और लगभग पंद्रह हज़ार के करीब जो है सुअरों की मौत हो गई, और ये एक प्रकार का वायरल डिजीज़ है, है ना। तो ये बात याद रखेंगे, ये फैला हुआ है अभी। और आपको ये भी याद रखना है कि जो सुअर का जो रिसर्च सेंटर है, मैं ना पिग्स रिसर्च सेंटर है, वो भी कहाँ है, रानी नाम की जगह है गुवाहाटी के पास, ये भी असम में। तो सुअरों का पालन बहुत बड़ी मात्रा संख्या में होता है असम राज्य में, राइट। तो कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन और पढ़ लेते हैं समय समय पर। देखिए मैं डेली बेसिस पे आपको कभी उत्तर प्रदेश, कभी मध्य प्रदेश, कभी पश्चिम बंगाल, कभी गुजरात, कभी पंजाब, इन सभी राज्यों के कुछ बेसिक से इन्फॉर्मेशन साथ साथ में कोऑर्डिनेट करता रहता हूँ। डेली बेसिस पे यदि आप ये पढ़ते रहेंगे तो आपको क्या होगा, संपूर्ण नॉलेज हो जाएगा चीज़ों का। तो देखिए हमको ये बात याद रखनी है, असम की राजधानी गुवाहाटी नहीं है, गुवाहाटी में तो यहाँ का हाई कोर्ट है, दिसपुर यहाँ की राजधानी है ना। और आपको ये भी बात पता होगा, बोरदोली, बोरदोली नाम का जो है यहाँ पर एयरपोर्ट है, ठीक है, असम राज्य का जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, जैसे कैंपेगौड़ा, कैंपेगौड़ा जो एयरपोर्ट है वो कहाँ है, बेंगलुरु का है, है ना। सरदार वल्लभ भाई पटेल एयरपोर्ट कहाँ पर है, तो अहमदाबाद में है, है ना।
वीर सावरकर एयरपोर्ट कहाँ है तो आप बताएंगे पोर्ट ब्लेयर अंडमान निकोबार में। आईजीआई इंटरनेशनल है ना, इंदिरा गांधी इंटरनेशनल जो अंतर्राष्ट्रीय बहुत अच्छा एयरपोर्ट है वो दिल्ली में। तो इस तरह के हमको सभी ना इंटरनेशनल पोर्ट्स जो हैं तेरह जो है थर्टीन, उनके नाम पता होने चाहिए। तो देखिए असम के जो मुख्यमंत्री हैं सर्वानंद सोनोवाल, तो ये बीजेपी पार्टी से संबंध रखते हैं, बहुत अच्छा कार्यकाल चल रहा है इनका। अभी वर्तमान में वहाँ के गवर्नर कौन चल रहे हैं, जगदीश मुखी। तो आपको ये बात याद रखनी है, जगदीश मुखी चल रहे हैं। अब देखिए असम उच्च न्यायालय का नाम गुवाहाटी उच्च न्यायालय है और मुख्य न्यायाधीश कौन चल रहे हैं, अजय लांबा। तो ये बात एक याद रखनी है, अजय लांबा जी चल रहे हैं। और असम के दो पड़ोसी राज्य कौन-कौन से हैं, तो भूटान और बांग्लादेश, है ना। नॉर्थ में भूटान, साउथ में बांग्लादेश, है ना। असम के सात पड़ोसी राज्य हैं, हमने लास्ट लेक्चर में देखा था उत्तर प्रदेश के आठ प्लस एक, दिल्ली को मिलाकर जो है आठ राज्य और हैं। उसी तरह से असम के सात राज्य इसके नेबर स्टेट्स हैं, पड़ोसी राज्य। तो पश्चिम बंगाल, मेघालय, त्रिपुरा, मणिपुर, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम, है ना। तो जो है ये सभी राज्य जो हैं असम से अपनी सीमा बनाते हैं, है ना। तो आपसे ये पूछा जा सकता है निम्न में से कौन सा राज्य जो है वो असम के साथ सीमा शेयर नहीं करता, तो आपको क्या याद रखना है, मणिपुर आ जाएगा यहाँ पे answer, sorry sorry Manipur, Meghalaya, Nagaland, Mizoram, लगभग ये सभी हैं। हम्म, सिक्किम जो है, यदि आपसे पूछा जाए कौन सा राज्य शेयर नहीं करता तो आप बता सकते हैं सिक्किम राज्य जो है वो असम के साथ बाउंड्री शेयर नहीं करता। तो इस तरह के प्रश्न आपसे एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं कि असम से कौन सा राज्य शेयर बाउंड्री नहीं करता है। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं जियोग्राफी का टर्म आपको, जियोग्राफी भी क्लियर हो रहा है। असम जो है उसमें लोकसभा सीटें कुल चौदह सीटें हैं लोकसभा में, राज्यसभा में सात सीटें हैं और विधानसभा जो इनकी लेजिस्लेटिव असेंबली है उसमें 126 सीटें हैं। माजुली द्वीप जो कि रिवराइन पोर्ट है दुनिया का सबसे बड़ा, और माजुली को वर्तमान में डिस्ट्रिक्ट भी घोषित किया हुआ है और ये पूरी तरह से कार्बन न्यूट्रल डिस्ट्रिक्ट है। यहाँ पर कार्बन कैपिंग जो है, मतलब कार्बन डाइऑक्साइड के परसेंटेज जो है बहुत कम है यहाँ पे, तो ये ऐसा पहला ही और ये जिला घोषित कर दिया गया वर्तमान में, है ना। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक और है कि असम के लोहित नदी पर भूपेन हजारिका, भूपेन हजारिका को आपको याद होगा कि जो है पद्म विभूषण जो है पद्म विभूषण अवार्ड दिया गया भूपेन, भूपेन हजारिका। ये डायरेक्टर भी थे, सिंगर भी रहे हैं, है ना, म्यूजिक कंपोजर भी रहे हैं। तो भूपेन हजारिका का नाम बहुत फेमस है असम में। तो ढोला सदिया इसको जो पुल कहते थे, बाद में इसका नाम भूपेन हजारिका रखा गया। नरेंद्र मोदी जी गए थे तब, जब इनका इनॉग्रेशन करने गए थे। देखो कभी भी पुल का नाम जो होता है ना ढोला और सदिया, इसका मतलब ढोला और सदिया दो अलग-अलग पॉइंट को जोड़ने का काम कर रहा है। और ये कितना है, 9.15 किलोमीटर। ये भारत का सबसे लंबा पुल है, है ना। लेकिन सी पोर्ट सब, सी ब्रिज सबसे लंबा कौन सा बताया था हमने, बांद्रा वर्ली सी लिंक सबसे लंबा भारत का पुल है। यदि समुद्र की बात करें ओवरऑल भारत का सबसे लंबा पुल कौन सा है, भूपेन हजारिका।
देखिए ये जो पुल है, जो भूपेन हजारिका पुल है, वो चाइना के बॉर्डर पे है और इसको स्पेशली डिज़ाइन किया गया है कि कल को कभी चाइना से चीन से युद्ध हो जाता है तो हमारे जो है बैटल टैंक्स भी इस पर आसानी से गमन कर सके, जा सके, मूव कर, मूवमेंट हो सके, आर्मी का मूवमेंट भी हो सके। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पुल रहेगा स्ट्रेटेजिक पर्सपेक्टिव से, राइट। अब देखिए आगे चलते हैं। एक सींगी गेंडा जो कि प्रसिद्ध है कहाँ का, काजीरंगा नेशनल पार्क, तो ये असम में स्थित है, है ना। काजीरंगा नेशनल पार्क असम में है, मानस असम में है, है ना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है। तो बिहू जो नृत्य है यहाँ का बहुत ही इंपॉर्टेंट, आपको कई बार आपने क्वेश्चन देखा होगा, बिहू नृत्य कहाँ का है, असम का बिहू नृत्य फेमस है। तो अन्य कौन कौन से नेशनल पार्क है वो देख लेते हैं। काजीरंगा, नामेरी, मानस, डिब्रू है ना, साइखोवा, औरांग, औरांग ये औरांग भी एग्जाम में कई बार पूछा, तो औरांग इंपॉर्टेंट है। ये जितने भी है ना सारे इंपॉर्टेंट है, काजीरंगा, नामेरी, मानस, डिब्रू, साइखोवा और औरांग, है ना, ये सभी नेशनल पार्क पाए जाते हैं असम में। तो आपको असम के बारे में एक पॉइंट क्लियर हो गया, लेकिन इसके साथ में आपको ये भी क्लियर हो गया कि अफ्रीकी स्वाइन फीवर कहाँ फैला है, तो असम याद रखेंगे और ये सारे पॉइंट्स आपको एक बार रिवाइज कर लेने हैं, राइट। अब इसके हम लोग आगे चलते हैं। देखिए मैंने आपको जैसा कि प्रॉमिस किया है कि मैं बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आपको करवाऊंगा, तो ये सभी बारह मई, बारह मई, ग्यारह बारह मई के कंटेंट में से है और आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस पर हमने चर्चा कर ली थी, हमने इस पर चर्चा कर ही ली थी कि जो, जो कैलाश मानसरोवर है, है ना, कैलाश मानसरोवर, तो इसको लिंक को उत्तराखंड के धारचूला को लिपुलेख दर्रे से जोड़ा है, तो ये कैलाश मानसरोवर की बात है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए ये हिस्ट्री का बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आप मुझे कुछ है ना, बैटल ऑफ सुगौली हुई थी और सुगौली जो है ना वहाँ पर नेपाल के साथ में संधि हुई थी अंग्रेजों की, तो सुगौली की संधि इसे कहते हैं। नेपाल को क्या है बहुत प्रॉपरली जीत नहीं पाया था कभी भी, है ना, अंग्रेज लोगों ने, लेकिन फाइनली कुछ इसका हिस्सा उन्होंने जीत लिया था उत्तराखंड वाला। तो बैटल ऑफ सुगौली जो है ना, तो यहाँ पर देखिए पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है हिस्ट्री के पर्सपेक्टिव से भी। Current अफेयर में कोई चीज़ आती है तो वो जरूर एग्जाम में आ जाती है, है ना, हिस्ट्री के यदि उसका कुछ लिंक होता है तो। देखिए नेपाल के संधि के तहत काला काली नदी का इल, इलाका लिपियादुरा, काला पानी, ये काला पानी पर तो अभी विवाद हो चल रहा था, अभी आपको याद होगा काला पानी पर बहुत ज़्यादा विवाद चल रहा था भारत, पाकिस्तान और नेपाल का। तो लिपुलेख पर अपना दावा प्रस्तुत किया है नेपाल ने। तो ये काला पानी जो एरिया है यहाँ पर ये नेपाल अपना दावा प्रस्तुत करता रहता है। तो बैटल ऑफ सुगौली जो है ये 1816, ये जरूर याद रखना, किसी भी पेपर में ये हिस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है। और काला पानी जो एरिया है ये किससे संबंधित है, भारत और जो है ना, इस ये एक विवादित क्षेत्र है भारत और नेपाल के मध्य, है ना। भारत ने इसको अपने सीमा में बता दिया था, तब से विवाद शुरू हो गया।
देखिए, जैसा कि मैं अभी थोड़ी देर पहले बता रहा था, स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स जो कि चाइना की पॉलिसी है, मोतियों की माला भारत को घेरने के लिए हिंद महासागर में, तो भारत ने फिर क्या है इसके अगेंस्ट में जो है ना भारत की सागर मतलब सागर नीति शुरुआत की है। इसका उद्देश्य मुख्य क्या है 2015 में कि लाई गई है 2015 में हिंद क्षेत्र में शांति, स्थिरता और समृद्धि बनी रहे, इसलिए है ना भारत का सागर नीति लाई गई थी। देखिए, इसके अलावा आपको पता होगा जम्मू एंड कश्मीर और पूर्वोत्तर राज्यों का परिसीमन जो होता है, परिसीमन का मतलब जो सीमाओं का बंटवारा जो होता है, डिलिमिटेशन है ना, डिलिमिटिंग जो गतिविधियां हैं, परिसीमन करना। तो परिसीमन आयोग बहुत इंपॉर्टेंट होता है जो कि है ना लोकसभा, राज्यसभा है ना, इनकी सीटों का निर्धारण करते हैं कि कौन सा क्षेत्र किस में आएगा। तो प्रावधान संवैधानिक किस अनुच्छेद में जम्मू कश्मीर और पूर्वोत्तर जो राज्य है ना, सेवन सिस्टर्स जो है, तो ये अनुच्छेद बरासी में 82 में आता है परिसीमन आयोग कि जम्मू कश्मीर ये विशेष जो स्पेशल स्टेट्स है उनका जो बंटवारा किया जाएगा है ना, लोकसभा सीट का, राज्यसभा सीट का, तो वो अनुच्छेद 32 के तहत किया जाता है। ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, मैं आपको फोर्स करके बता रहा हूँ इसलिए। कोरोना वायरस का स्वदेशी टीका जो है वो विकसित किया जा रहा है और ये भारत बायोटेक, ये बहुत फॉरमोस्ट कंपनी है भारत की, और ICMR Indian Council of Medical Research and National Institute of Virology, ये नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी जो है it is located in Pune, Maharashtra में है, राइट। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और हाल ही में भारत ने अपने स्वयं के टेस्टिंग किट्स भी जो हैं बना दिए हैं और उसको जो है लॉन्च करने के लिए उसने कंपनी का भी चुनाव कर लिया कि वो ऑल ओवर भारत में और आसपास के सभी देशों को भी हम लोग सप्लाई करेंगे, और इससे भारत की इमेज जो है ना वर्ल्ड सिनेरियो में बहुत अच्छी हो जाती है। और यही डिप्लोमेटिक जो है ना कूटनीति ही यही है कि हमें अपने आसपास के देशों से अच्छे संबंध बना के रखने हैं ताकि हम उनसे क्या कर सकें, कुछ भी जो है ना प्रॉफिट गेन बार्गेनिंग कर सकें, उनसे कुछ प्रॉफिट गेन कर सकें, है ना। तो देखिए संविधान के एक बहुत अच्छे अच्छे आर्टिकल्स हैं, एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है क्योंकि ये Current Affairs से रिलेटेड चल रहे हैं सारे। संविधान के कुछ अनुच्छेद के तहत राज्यपाल किसी व्यक्ति को सजा निलंबित कर सकता है। तो आपको पता होगा क्लेमेंसी पावर, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए राष्ट्रपति की क्लेमेंसी पावर कौन सी होती है, है ना। आप मुझे दोनों आर्टिकल के बारे में बताइए, राष्ट्रपति के इकसठ सिक्सटी वन आर्टिकल और राष्ट्रपति से संबंधित जो सेवेंटी सेकेंड मतलब बहत्तरवां जो आर्टिकल है वो किससे संबंधित है, ये दोनों आप कमेंट बॉक्स में बताइए। तो आपको दो आर्टिकल्स हमेशा एग्जाम में आते हैं, हमेशा परमानेंट याद रहेंगे। जरूर सभी लोग कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। और जो राज्यपाल के पास है ना, राज्यपाल पूरी तरह से मृत्युदंड को माफ़ नहीं कर सकता पूरी तरह से, यह पावर केवल राष्ट्रपति के पास है। उसके अतिरिक्त जो है सभी किसी भी जो है सज़ा को कम करना, निलंबित करना, उसको परिवर्तित करके देना, तो ये सभी शक्तियाँ जो है ना हमने राज्यपाल को दे रखी है। और किस अनुच्छेद के तहत? ये अनुच्छेद एक, एक सौ इकसठ के तहत। मैंने बोला हमने दे रखी है, इसका मतलब ये है कि संविधान जो है we the people of India, इसलिए हमने दिए, हम भारतीय लोगों ने दिए। तो आप इससे है ना ये मत समझिए कि मैं बोल रहा हूँ, हम भारत के लोग की बात कर रहे हैं, है ना। देखिए भा जो है चीन जो है बहुत जल्दी फाइव जी नेटवर्क को स्थापित करा और माउंट एवरेस्ट को है ना अपना अधिकार क्षेत्र में बता रहा है। तो ये जो है ना नेपाल और तिब्बत चीन बॉर्डर पे, तो ये जो है ना माउंट एवरेस्ट को अपना क्षेत्र बताने की कोशिश कर रहा है। तो चीन की जो है ना इस तरह की जो पॉलिसी, उसको इंपेरियलिस्टिक पॉलिसी कहते हैं, साम्राज्यवादी नीति। आसपास के सभी देशों से चीन का विवाद है, जैसे भारत के अलावा जितने भी देश हैं, तो चीन जो है एक विवादित है क्योंकि इस ये जो है बहुत ज़्यादा तेज़ी से अपने आप को ग्रोथ करना चाहता है। अभी बहुत ज़्यादा चर्चा में एक ये चल रहा है राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण, इसी के तहत धारा 44 और बहुत सारे जो अनुच्छेद लगा रही है सरकार, वो इसी अधिनियम के तहत लगा रही है अभी कोविड नाइन्टीन के चलते। तो आपको ये ज़रूर पता होना चाहिए, आपदा प्रबंधन अधिनियम कब का है? 2005 में बना है ना। इसमें कुछ संशोधन हुए थे तो वो 2005 में हुए हैं, तो ये पॉइंट एक याद रखना है ना। एक आपने ये पैंगोंग त्सो झील है ना, ये लद्दाख क्षेत्र में पड़ती है, बहुत ऊंचाई पर स्थित है और पैंगोंग सो झील के आसपास ही जो है ना वो थ्री इडियट्स की जो मूवी का जो पूरा चित्रण है पैंगोंग सो, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है झील है पैंगोंग सो, तो ये सो है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है आपके जियोग्राफी के लिए। अब देखिए चर्चा में रहे वेस्टर्न डिस्टर्बेंस या पश्चिमी विक्षोभ। जब भी कभी वेस्टर्न डिस्टर्बेंस या पश्चिमी विक्षोभ शब्द आए तो याद रखना मेडिटेरेनियन सी, जो भूमध्य रेखीय, भूमध्य सागरीय, भूमध्य सागर से जो पवनें उठती हैं है ना, और बरस गर्मियों में और सर्दियों के समय जो वर्षा होती है तो वो पश्चिमी विक्षोभ के कारण होती है। जबकि भारत में वर्षा किससे होती है? अरब सागरीय मानसून या बे ऑफ बंगाल के मानसून से। लेकिन जो है वेस्टर्न डिस्टर्बेंस का मतलब है भूमध्य सागर, मेडिटेरेनियन सी, जो यूरोप और अफ्रीका महाद्वीप के बीच में स्थित है, है ना। तो, तो ये हिस्सा किसको प्रभावित करता है? तो रबी, रबी की फसल, रबी का मतलब जो गेहूँ की फसलें हैं। रबी से कैसे याद रखेंगे? रबी का मतलब है राइस, र र, रबी र, राइस नहीं, राइस नहीं का मतलब चावल नहीं, तो चावल जिसमें नहीं होता तो वो उसमें क्या होता है? गेहूँ, मक्का। तो ये रबी की फसल को बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है, राइट। देखिए ये बहुत आवश्यक हो गया था कि डीआरडीओ जो है इसने बहुत अच्छा काम किया है, एक defence research and development organisation, इसने नोट करेंसी को सैनिटाइजिंग जो है ना, सैनिटाइजिंग करना स्टार्ट किया नोट क्लींस नाम से, है ना। क्योंकि नोटों के अंदर जैसे मान लीजिए किसी को जो है कोरोना है तो वो यदि नोट किसी को देता है तो पूरे भारतवर्ष में नोट तो सबसे तेज़ी से गमन करते हैं, यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ। तो देखो नोटों को सैनिटाइज करने के लिए जो उपकरण निकाला है वो डीआरडीओ ने निकाला है, नोट क्लीन नाम से इसका नाम है, राइट। और इसके अलावा जो है ये, ये बहुत ही पॉइंट इंपॉर्टेंट है। मल्होत्रा जो समिति दिख रही है आपको लास्ट में 1999 में, इसी ने बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण, है ना, इंश्योरेंस रेगुलेटरी, है ना, एंड डेवलपमेंट, है ना, I R D A, IRDA, ये इरडा आपको पता होगा, इरडा का हेडक्वार्टर कहाँ है? हैदराबाद में, है ना, हैदराबाद में। तो इसका फुल फॉर्म क्या है? Insurance regulatory and development authority. प्राधिकरण का मतलब होता है अथॉरिटी। तो हैदराबाद में इरडा का मुख्यालय है। जितने भी हमारे पांच बड़े-बड़े जो इंश्योरेंस है गवर्नमेंट के भी और प्राइवेट जो भी चलते हैं, और पांच जो है वो गवर्नमेंट ओन्ड है, है ना, न्यू इंडिया इंश्योरेंस वगैरह ये सब, है ना, एल आई सी, तो ये सभी का नियमन कौन करता है? इरडा करता है। जैसे बैंकों का नियमन रेगुलेशन कौन करता है? आर बी आई करता है। तो आप इरडा को जरूर याद रखेंगे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, है ना। तो ये बात आपको एक समझ में आ गई होगी। इसके अतिरिक्त बहुत सारे क्वेश्चंस अभी बाकी हैं, उन पर भी चर्चा कर लेते हैं। तो पहले हम लोग कुछ और भी चर्चा कर लेते हैं ताकि आप जो है, है ना, तो देखिए आप जो है ये मेरा जो है, अ, चैनल है, अ, टेलीग्राम पे, टेलीग्राम पे Rudra Education, तो आप जो है यहाँ पर सर्च कर सकते हैं, टेलीग्राम आप इंस्टॉल कर सकते हैं और वहाँ पर आप यदि सर्च करेंगे Rudra education hub H U B, बिना स्पेस के है ये सब, और जैसे आप ये सर्च करेंगे तो मेरे चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं और इस तरह से मैं पीडीएफ जो है इसमें लगातार डालता रहता हूँ, है ना, आपको आप यहाँ से आप पढ़ सकते हैं, राइट। तो देखिए अब हम लोग बात कर रहे हैं जो मैंने कुछ Current Affairs हैंड रिटर्न बनाया है उन पर भी चर्चा कर लेते हैं और उसके अतिरिक्त वाला सेक्शन हम लोग और अच्छे से करेंगे। तो फोर्ब्स जो है, फोर्ब्स जो हमेशा इंटरनेशनल और नेशनल लेवल पे जो है लिस्ट लाती रहती है बिलेनियर जो बहुत अमीर लोग हैं, तो भारत में सबसे ऊपर जो है ना मुकेश अंबानी, जो कि रिलायंस इंडस्ट्री जो है, रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड, उसके जो हेड हैं मुकेश अंबानी, सबसे ज़्यादा 36.8 बिलियन डॉलर के साथ भारत में नंबर एक पर है अमीर की लिस्ट में। राधा किशन दमानी, है ना, राधा किशन दमानी, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए इनकी कंपनी का नाम क्या है, राधा किशन दमानी। तो इनका जो है 13.8 बिलियन डॉलर के साथ सेकंड नंबर पे। और देखिए शिव नडार और मुकेश अंबानी को तो सभी जानते हैं, आप मुझे राधा कृष्ण दमानी का जरूर बताइए। शिव नडार तो आपने बहुत ज़्यादा सुना होगा, शिव नडार बहुत अच्छे जो हैं फिलेंथ्रोपिस्ट हैं, वो बहुत दान भी करते हैं। जिस प्रकार अजीम प्रेम जी जो है विप्रो के हेड जो है वो अजीम प्रेम जी है, वो भी बहुत दान करते हैं। तो शिव नडार जो हैं ये एच सी एल का आपने नाम सुना होगा, एच सी एल कंपनी जो कंप्यूटर से रिलेटेड है, एच सी एल के यही चेयरमैन है, हेड ये। और राधा कृष्ण दमानी की कंपनी का नाम बताइए आप, है ना। तो राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस, नेशनल टेक्नोलॉजी डे, ये कब मनाया जाता है? 11 मई को। उन्नीस सौ अट्ठानवे में पोखरण जो है, पोखरण में जो सेकंड जो हमने परमाणु परीक्षण किया था और उसके बाद भारत पर बैन भी लग गया था, है ना, अमेरिका ने बैन लगा दिया था, तो ये 11 मई को हुआ था, राइट। तो देखिए ये बात आपको एक समझ में आ गई। तो हम लोग कुछ इससे रिलेटेड कंटेंट और भी पढ़ लेते हैं। तो देखिए, हम्म, देखिए यहाँ पर आपको पूरे कंटेंट के कवरेज जो है हो जाएगा। तो राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस 2020 कब मनाया जा रहा है? 11 मई को मनाया जा रहा है। ये हमेशा इसी दिन मनाया जाता है, है ना। और राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस कहते हैं, कौन मनाता है इसे? विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय। कमेंट बॉक्स में बताइए इसके मंत्री कौन चल रहे हैं अभी, विज्ञान और प्रौद्योगिकी किसके कंट्रोल में होता है, है ना। विज्ञान और प्रौद्योगिकी खोजों के माध्यम से सामान्यतः इसके प्रधानमंत्री हेड होते हैं, लेकिन वर्तमान में कौन चल रहा है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। प्रधानमंत्री ही चल रहा है, कोई और है बताइए, है ना। तो विज्ञान और प्रौद्योगिकी की खोजों के माध्यम से अर्थव्यवस्था को पुनः संगठित करना, इसका ये मतलब उद्देश्य है। Rebooting economic economy through science and technology research translation red set. तो ये इस बार का थीम है 2020 का, ये भी आपको एक याद रखना है। और ये कब मनाया गया था? 11 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे को ऑपरेशन शक्ति के तहत भारत ने दूसरा सफल परमाणु परीक्षण किया था और ये अटल बिहारी वाजपेयी जी के कार्यकाल में था। जो पहला जो टेस्ट किया था उन्नीस सौ अट्ठानवे का जो टेस्ट है वो ऑपरेशन शक्ति है, और 1974 में जो इंदिरा गांधी जी के समय में था वो स्माइलिंग बुद्धा था, और उस समय भी भारत के ऊपर बहुत सारे पाबंदियां लग गई थी। तो ये सभी बातें आपको पता होनी चाहिए, है ना। नेशनल टेक्नोलॉजी जो डे है it is celebrated on ninth of May, तो ये बात आपको एक समझ में आ गई होगी। अभी हाल ही में जो सुंदरवन है, जो कि एक डेल्टाई क्षेत्र है और यहाँ पर सुंदरी नाम के वृक्ष पाए जाते हैं, वहाँ पर देखा गया बाघों की संख्या में इजाफा हुआ है, है ना। बहुत इंपॉर्टेंट है ये बाघों की संख्या में इजाफा। इसका मतलब ये है कि हमारा जो पारिस्थितिकी तंत्र है, इकोलॉजी सिस्टम बहुत ही अच्छा चल रहा है, पारिस्थितिकी तंत्र। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए पारिस्थितिकी तंत्र इकोसिस्टम पहली बार शब्द का प्रयोग किस व्यक्ति ने किया था। ये मैंने आपको एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी वाले सेक्शन में बहुत अच्छे से कवर किया, राइट। अब देखिए ये वाली बात क्लियर हो गई आपको, टाइगर रिजर्व। अब देखते हैं आगे, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन हो सकता है एग्जाम के लिए कि झारखंड ने जो है ना पूरी तरह से पान मसालों के ऊपर एक साल के लिए बैन, प्रतिबंध लगा दिया है, है ना। और झारखंड राज्य के बारे में मैंने आपको लास्ट लेक्चर्स में बहुत अच्छे से पूरा इन डेप्थ बता रखा है, है ना। अब देखिए अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ जो है, फेडरेशन ऑफ इंटरनेशनल हॉकी, तो ये भारतीय जो है नरेंद्र ध्रुव बत्रा, तो ये अध्यक्ष चल रहे थे और इनका कार्यकाल है ना एक वर्ष के लिए और बढ़ा दिया गया। तो ये एग्जाम का प्रश्न हो सकता है चूंकि ये भारतीय हैं और इंटरनेशनल हॉकी जो फेडरेशन है, फेडरेशन ऑफ इंटरनेशनल हॉकी, इसके ये अभी कौन चल रहे हैं, प्रेसिडेंट चल रहे हैं। तो एफ आई एच आपको क्लियर हो गया। 7 जनवरी 1924 को, 1924 को इसकी स्थापना हुई थी। लुसाने नाम का जो शहर है स्विट्जरलैंड में, वहाँ पर है ना एफ आई एच का मुख्यालय है और सीईओ चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जो है एफ आई एच के थियरी वेल चल रहे हैं, है ना। तो ये बात एक आपको याद रखनी है। मैं आपको एक बार फिर ये रिपीट करवा रहा हूँ, एग्जाम में मैंने आपको लास्ट लेक्चर्स में मैंने पहले डिस्कस किया हुआ है कि रिलायंस जियो जो है उसने सिल्वर लेक को अपनी 1.15 हिस्सेदारी बेची है जियो की, है ना। रिलायंस इंडस्ट्री की नहीं, केवल जियो जो है इनका प्रोडक्ट उसकी, और ये एक अमेरिकी कंपनी है। साथ ही साथ फेसबुक को भी इन्होंने 9.99% की हिस्सेदारी बेची थी, है ना।
तो रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड जो है इसकी स्थापना 1973 में धीरू भाई अंबानी के द्वारा हुई और इनके जो दो पुत्र हैं अनिल अंबानी और मुकेश अंबानी, ये इनको लीड कर रहे हैं। तो वर्तमान में CMD chairman and managing director कौन चल रहे हैं? मुकेश अंबानी। तो ये बात आपको याद रखनी है, है ना। तो हम लोग साथ ही साथ कुछ और अंदर कंटेंट को भी पढ़ लेते हैं, है ना, जो एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आपके एग्जाम के लिए ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है आपके एग्जाम के लिए, है ना, ये कि कंट्रीज फर्स्ट इंडिजिनस, इंडिजिनस जो होता है ना, इंडिजिनस का मतलब क्या होता है कि घरेलू, मतलब भारत ने स्वयं बनाया antibody based testing kit Covid Kavach. तो कोविड कवच याद रखना, कोविड कवच, एलिसा, एलिसा की फुल फॉर्म जो है ना, इसी से हम किसका टेस्ट करते हैं, एड्स का टेस्ट भी करते हैं एलिसा परीक्षण के माध्यम से। Enzyme linked immunosorbent assay, enzyme linked immunosorbent assay कहीं दिया हुआ है क्या इसका फुल फॉर्म? तो कोई बात नहीं, आप याद रखेंगे एंजाइम लिंक्ड, इसका फुल फॉर्म है एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे। देखिए जो ये बीमारी है कोविड नाइन्टीन, इसको दो तरीके से इसका परीक्षण किया जा सकता है। एक तो नोजल टेस्ट होता है, तो नाक के अंदर जो है हमारे सीख डाल के और बलगम जो है कफ का टेस्ट किया जाता है। दूसरा जो है इम्यूनोग्लोबुलिन नाम की जो एंटीबॉडीज़ होती है उनका परीक्षण करते हैं। तो ये जो है, ये भारत ने जो है, चीन ने हमको कुछ है ना फॉल्टी टेस्टिंग किट्स दी थी, तो वर्तमान में भारत ने अपनी टेस्टिंग किट्स बना ली हैं और इसका प्रोडक्शन का ऑर्डर भी दे दिया है। तो और देखिए इसके सबसे बेनिफिट्स क्या है वो भी देख लेते हैं कि एक तो इसकी, इसको बनाया किसने है, वही प्रोमिनेंट जो इंस्टीट्यूशन है national institute of virology Pune में है, इसने बनाया फर्स्ट इंडिजिनस। इंडिजिनस देखो स्पेलिंग याद रखना, I N D I G E N O U S, indigenous जो इसका मतलब होता है घरेलू antibody based ELISA test kit बनाए, कोविड कवच है ना, और डायग्नोसिस फॉर, डायग्नोसिस का मतलब पता लगाने के लिए नोवेल कोरोना वायरस जो है उसके बारे में पता लगाने के लिए। देखिए आज का लेक्चर लेंदी हो सकता है, आप जो है इस लेक्चर को पूरा देखिए। उसके पीछे कारण ये है कि अभी और भी मैं बहुत इंटरेस्टिंग कंटेंट्स आपको प्रोवाइड करने वाला हूँ जो स्टैटिक जीके से रिलेटेड भी है और Current Affairs से रिलेटेड भी है। तो ये जो टेस्ट है expected to change dynamics of COVID nineteen, Bharat में बहुत भयावह, मतलब बहुत ही भयंकर रूप से परिवर्तन ला देगा। और ये जो है ना, ये 19 सैंपल्स जो है एक बार में टू एंड हाफ आवर्स, मतलब ढाई घंटे में उन नब्बे सैंपल्स, नाइन्टी सैंपल्स जो है इसको ये टेस्ट कर सकता है। तो ये एक बहुत ही फास्ट प्रोसेस हो जाएगा और हम लोग इसके बहुत सारे किट्स तैयार कर रहे हैं। So thank you very much. आपको ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखना है कि जो पुणे में स्थित है एन आई वी है ना, जिंदाबाद एन आई वी है ना, क्योंकि ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, डी आर डी ओ बहुत अच्छा काम कर रहा है, है ना, उन्होंने नोट सैनिटाइजेशन की बात की है, तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन आपके पेपर्स में हो सकता है, राइट।
देखिए यहाँ पर जो है एक मिशन सागर के बारे में हम लोग और बात कर लेते हैं। तो ये बात हमने थोड़ी देर पहले चर्चा करी थी, है ना, कि मिशन सागर जो है 10 मई 2020 को, है ना, ये पाँच देशों को हम लोग बहुत मदद भेज रहे हैं। और 2015 में ये बात हमने अच्छे से डिस्कस कर ली थी कि 2015 के अंदर जो है ना अर्थव्यवस्था पर ध्यान रखते हुए Sagar security and growth for all in the region, किस रीजन में, हिंद महासागर क्षेत्र में हमने सागर नाम का अभियान चलाया हुआ है, जो मालदीव, मॉरिशस, सेल, सेल, सेशेल्स, मेडागास्कर और कॉमरोस जो द्वीप हैं जो हिंद महासागर में पड़ते हैं। तो ये भारत के लिए स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए ये जो मैं आपको बात बता रहा था, देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो ये आपके पेपर में आ सकता है, इसको क्यों शुरू किया गया, तो इसके पीछे कारण मैं यही बता रहा था, हिंद महासागर में चीन और अमेरिका प्रतिस्पर्धा मतलब कॉम्पिटिटिव क्षेत्र बन चुका है वर्तमान में। चीन ने स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स की नीति के तहत भारत को घेरने की योजना बनाना शुरू कर दिया है। बढ़ाते हुए उसने क्या करा, देखो पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत में ग्वादर पोर्ट, ये जितने भी पोर्ट अब मैं बोलने वाला हूँ वो सब आपके एग्जाम में आ सकते हैं, याद रखना, क्योंकि चीन ने भारत को घेरने के लिए बनाया। तो पाकिस्तान में चीन ने ग्वादर पोर्ट, श्रीलंका में चीन ने हम्बनतोता पोर्ट, उसको तो पूरी तरह से अधिग्रहित कर लिया था इसको। मालदीव के अंदर मराओ पोर्ट, मराओ पोर्ट याद रखना मालदीव के अंदर जो है चीन ने बनाया है। बांग्लादेश में भी चीन ने अपना चटगांव पोर्ट बनाया हुआ है और म्यांमार में भी इन्होंने अपना पोर्ट बना दिया है। और इसके साथ ही चीन अफ्रीका में जिबूती देश के अंदर भी अपनी है ना सैन्य चौकी बना दी है। तो इस तरह से क्या है, चीन जो है ज़्यादा से ज़्यादा अपना इंपेरियलिज्म है ना, साम्राज्यवाद बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। और इसी के चलते स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स नीति, चीन का पाकिस्तान आर्थिक इकोनॉमिक कॉरिडोर जो है सी पैक के बारे में मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था कि जो भारत का जो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर है वहाँ से क्या किया है, चीन ने एक विशेष रोड बनाया हुआ है जो कि भारत के क्षेत्र में होता हुआ जाता है, है ना। चीन ने जो है बांग्लादेश, चीन, इंडिया, म्यांमार, BCIM नाम की परियोजनाओं को भी चला रहा है। तो इस तरह से चीन जो है ना अपनी साम्राज्यवादी नीति को बहुत तेज़ी से आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। तो आपको इस सागर मिशन क्लियर हो गया होगा कि भारत जो है ना वो भी अपने, अपनी छवि को और अपने लेवल को बढ़ाए रखना चाहता है, ताकि कोई भी देश भारत की संप्रभुता, सॉवरेनिटी पर किसी भी प्रकार का हमला ना कर सके और भारत है ना इस पूरे क्षेत्र में अपना एकाधिकार हमेशा बनाए रखे, है ना। इसलिए भारत जो है लगातार ये प्रयास करता रहता है। तो देखिए अब लोग हम लोग आगे देखते हैं और क्या-क्या सेक्शन इंपॉर्टेंट है। तो ये सब हमने बात कर ही ली थी, है ना, बायोटेक के बारे में। हम्म, मल्होत्रा समिति जरूर याद रखना है आपको। मल्होत्रा समिति किससे रिलेटेड है? इरडा, और इरडा का मुख्यालय कहाँ है? हैदराबाद में है, है ना। तो ये वीरोलॉजी का सेंटर, और ये हमने नेशनल जो है, है ना, तो कुछ सेक्शन शायद हो सकता है आज का सेक्शन ज़्यादा लंबा ना हो जाए, तो इसके चलते मैं थोड़ा सा इसको शॉर्ट करके मैं वापस से कंटेंट पर आ जाता हूँ। लाइए, तो ये बात आपको समझ में आ गई है। अब देखो आगे, अफ्रीकन है ना, ये जो स्वाइन फीवर है, है ना, ये स्वाइन फ्लू से अलग है और ये सुअरों को मार रहा है। तो लगभग तेरह हज़ार से पंद्रह हज़ार के करीब सुअर नौ जिलों में असम के अंदर मारे गए, सुअरों की मौत हो गई। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है क्योंकि Current अफेयर चल रहा है तो इस तरह के प्रश्न आते हैं। National research centre on pigs, सुअरों के ऊपर जो अनुसंधान केंद्र है वो रानी नाम की जगह है गुवाहाटी असम में। तो ये पॉइंट आप एक याद रखना है ना, ये, ये स्टैटिक क्वेश्चन आपके इस एग्जाम में आ सकता है, ठीक है। अब देखिए पांचवी और दसवीं की क्लास तक के सभी छात्रों को बिना परीक्षा लिए प्रमोट करने की बात करने वाला जो है ना, पंजाब ने बोल दिया कि सभी को प्रमोट कर दीजिए आप, तो ऐसा राज्य जो है पहला राज्य वो पंजाब बन गया है। अब देखिए आज, आज की तारीख में कोई सी भी प्रकार के जो है ना कार्स और जितने भी ये ऑटोमोबाइल्स हैं वो कुछ भी नहीं बिक रहे हैं। तो महिंद्रा कंपनी जो है, बहुत बड़ी महिंद्रा कंपनी है, आपको पता होगा, महिंद्रा के और टाटा के जो है ना, अ, इंडियन आर्मी में भी जो है, अ, व्हीकल सप्लाई होते हैं। तो महिंद्रा कंपनी जो है उसने अपना एक प्लेटफॉर्म निकाला है Online, ओन Online, ओन का मतलब स्वयं का बना लीजिए, कोई भी आप कार वगैरह खरीदना चाहते हैं तो ओन Online प्लेटफॉर्म किसने बनाया है, तो ये आनंद महिंद्रा कंपनी ने बनाया है और आनंद महिंद्रा इसके सीईओ हैं। यदि आप सच में बहुत अच्छे से ट्विटर वगैरह देखते हैं ट्विटर पे, तो आनंद महिंद्रा जो है ना बहुत ही शानदार ट्वीट करते हैं। कभी आप आनंद महिंद्रा के ट्वीट्स देखिएगा, बहुत ही ऑथेंटिक ट्वीट्स होते हैं और वो कई बार जो है ना गवर्नमेंट की गलत पॉलिसियों को क्रिटिसाइज भी करते हैं। तो देखिए महाराणा प्रताप जो हैं, जो कि राजस्थान के थे और सिसोदिया वंश से संबंधित थे, पाली में इनका है ना कुंभलगढ़, वहाँ उनका जन्म हुआ था। तो जो है 9 मई को इनका जो है 480वीं जन्मतिथि बनाई गई। तो ये महाराणा प्रताप के बारे में आपको एक कंटेंट पता होना चाहिए। इसके बारे में मैं आपको कुछ एडिशनल इनपुट्स और दे देता हूँ जो आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, राइट। तो देखिए, अ, ये देखिए आपके सामने है, तो आपके, आप कुछ इसमें इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन पढ़ सकते हैं कि जो है महाराणा प्रताप जो सिसोदिया वंश के थे, मेवाड़ के सिसोदिया राजपूत राजवंश के थे। 9 मई उन्नीस सौ चालीस, पंद्रह सौ चालीस में इनका जन्म हुआ था, 1540 में। कुंभलगढ़ राजस्थान, कुंभलगढ़ बेसिकली पाल, उदयपुर के पास पाली जिले में पड़ता है। और इतिहास में उनकी वीरता और दृढ़ प्रण कि उन्होंने कभी भी जो है ना दासत्व है ना स्लेवरी स्वीकार नहीं किया। अकबर लगातार उनसे युद्ध, युद्धस्थ रहे, लेकिन उन्होंने कभी दासत्व स्वीकार नहीं किया, अधीनता स्वीकार नहीं की, है ना। तो इस संघर्ष के लिए उन्हें जाना जाता है। महाराणा प्रताप की जो माता है उनका नाम क्या था? जयवंता बाई। तो आपसे हिस्ट्री में प्रश्न आ सकते हैं। पाली के सोनगरा अखेराज की बेटी थी ये, कौन? जयवंता बाई। और है ना ये आपको कुछ पॉइंट्स याद रखने हैं। और सिसोदिया राजपूत राजवंश के थे ये, है ना। बचपन में इनको किस नाम से पुकारा जाता था, ये क्वेश्चन आ सकता है। कीका, है ना, कीका नाम से इन्हें पुकारा जाता था। और मुगल सम्राट अकबर बिना युद्ध के प्रताप को अधीन लाना चाहता था, इसलिए अकबर ने प्रताप को समझाने के लिए चार अलग-अलग राजदूत नियुक्त किए। तो आपको हिस्ट्री के अंदर क्वेश्चन आ सकता है, ये हमारे एन सी आर टीज़ में भी दिया हुआ है, इसलिए आपके हिस्ट्री के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं। तो चार राजदूत कौन-कौन थे? तो सबसे पहले तो पंद्रह सौ बहत्तर फिफ्टीन सेवेंटी टू में जमाल खां को प्रताप के खेमे में गया। और इसी क्रम में मानसिंह, मानसिंह आपको पता होगा कि सेनापति थे अकबर के और ये Jaipur से संबंध रखते थे, है ना। तो पंद्रह सौ तिहत्तर में मानसिंह को भेजा गया। भगवान दास जो है ना, इन्होंने भी बहुत अच्छा काम किया, उन्होंने उनको इन्होंने पंद्रह सौ तिहत्तर में भेजा था। और राजा टोडरमल, टोडरमल जो है ना, जो लैंड से संबंधित इनके थे और नवरत्न में भी थे। तो याद रखना टोडरमल और मानसिंह दोनों ही अकबर के नवरत्न भी थे, है ना। तो पंद्रह सौ तिहत्तर में इन्हें भी भेजा, लेकिन चारों को निराशा हाथ, हाथ लगी और मुगल, मुगलों की इन्होंने अधीनता स्वीकार नहीं की। और हल्दी घाटी का ऐतिहासिक युद्ध आपको पता होगा, जिनमें इनका चेतक घोड़ा भी मारा जाता है। तो ये सभी पॉइंट्स याद रखना सिसोदिया वंश के, और इनका जन्म जो है इसीलिए चार सौ अस्सीवीं जन्मतिथि हमने नौ मई को मनाई है। तो ये पॉइंट आपको एक क्लियर हो गया होगा। अब हम लोग चलते हैं आगे। देखिए, हाल ही में तीन साल के लिए सभी श्रम कानून निलंबित कर दिए हैं उत्तर प्रदेश राज्य ने। देखिए, यदि ये श्रम कानून जो है सरकार जानबूझ के निलंबित कर रही है, कहीं ना कहीं श्रमिकों का इसमें नुकसान है, लेकिन यदि हमको इकोनॉमिक गतिविधि चलानी है तो कई तरह के श्रमिक कानूनों को क्या है रद्द करना पड़ेगा। तो जो है ना अलग-अलग कानूनों को रद्द कर दिया है, एक तो उत्तर प्रदेश राज्य ने, एक गुजरात राज्य ने और मध्य प्रदेश राज्य ने, है ना। तो ये श्रमिकों के लिए तो अच्छा नहीं है, एक अच्छा संदेश नहीं है, लेकिन जो है ये सरकार और राज्य का टैक्स रेवेन्यू आ सके, इकोनॉमिक गतिविधि चल सके, सभी कंपनीज में श्रमिक काम कर सके। आठ घंटे का नॉर्मली टेन्योर होता है, उसे बारह घंटे तक भी काम करवाया जा सकता है, ओवर टाइम भी करवाया जा सकता है, ताकि क्या हो सके कि किसी भी प्रकार का इकोनॉमिक चक्र जो है, इकोनॉमिक चक्का जो है वो ना रुके। विश्व का सबसे बड़ा जो फुटबॉल स्टेडियम है, ये आपका एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है, Guangzhou Evergrande football stadium Guangzhou में। ग्वांगझू एक शहर है चीन का, तो Guangzhou Evergrande football stadium ये विश्व का सबसे बड़ा फुटबॉल स्टेडियम है। आप ये मुझे बताइए कि जो दो हज़ार बाईस का फुटबॉल कप होने वाला है, है ना, फीफा फुटबॉल कप, तो वो कौन से देश में मतलब आयोजित किया जाएगा दो हज़ार बाईस का फुटबॉल कप, है ना, विश्व फुटबॉल कप जो है। तो आपको ये सारी बातें आपको समझ में आ गई होंगी, है ना। आप you are you enjoying the content, आपको मज़े आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं? आप कुछ अच्छे अच्छे कमेंट्स जरूर कर दिया करें नीचे, ताकि मुझे पता चलता रहे आप लास्ट तक सुनने वाले कौन-कौन हैं, है ना, मेरे को ये भी पता चल जाएगा। तो जो जो आप अभी तक भी सुन रहे हैं लास्ट तक, आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए कि you are enjoying the classes, right. अब देखिए कुछ छोटा सा सेक्शन हम लोग और आगे देख लेते हैं जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो आपको हिस्ट्री सभी चीज़ों को इस तरह से लिंक करके ना बहुत ही इंटरेस्टिंग हो जाएगा, है ना।
हम्म तो भारत का जो विदेशी मुद्रा भंडार है वो बार-बार पिछले सालों में ना लगातार बढ़ता जा रहा है। देखो भारत का विदेशी मुद्रा भंडार बढ़ क्यों रहा है, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, क्यों बढ़ रहा है ये लगातार? सबसे बेसिक कारण है कि भारत का जो सबसे ज़्यादा पैसा जो खर्च होता है, है ना, विदेशी मुद्रा देखो 481 हो गया, तो भारत का सबसे ज़्यादा जो फॉरेन रिजर्व है, फॉरेक्स इसे कहते हैं, फॉरेक्स फॉरेन रिजर्व, ये एक्चुअल में डॉलर्स में होता है और इसी के माध्यम से हम है ना दुनिया के दूसरे देशों से कुछ खरीदना चाहते हैं। जैसे भारत सबसे ज़्यादा आयात किसका करता है, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स का, है ना, क्रूड ऑयल का, उसके बाद में सोने का। चूंकि क्रूड ऑयल के दाम अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में लगातार प्रति बैरल कम होते जा रहे हैं, इसीलिए क्या है भारत को जो है ना कम फॉरेन जो है ना रिजर्व में से पैसा देना पड़ रहा है सऊदी अरब को, है ना, इराक को। वर्तमान में इराक से हम लोग सबसे ज़्यादा पेट्रोल आयात कर रहे हैं और पेट्रोलियम गैस जो है वो सबसे ज़्यादा हम कतर देश से आयात करते हैं। तो देखिए ये जो है इसीलिए बढ़ता जा रहा है क्योंकि हमको कम पैसा देना पड़ रहा है। तो इस पिछले सप्ताह जो है ये 11.3 करोड़ डॉलर से घट, घट गया था, लेकिन वापस से बढ़ गया है ये। तो फॉरेन रिजर्व आपको पता चल गया होगा विदेशी मुद्रा भंडार क्या होता है, है ना। और देखिए ये लगातार बढ़ता जा रहा है। और वहीं आईएमएफ, ये कुछ इंपॉर्टेंट और पढ़ लेते हैं कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के पास में भारत का विशेष आहरण अधिकार है ना, special drawing rights, special drawing rights SDR बोलते हैं इसे इंग्लिश में, विशेष आहरण अधिकार 50 लाख डॉलर से वृद्धि होके, तो भारत का जो है ना आईएमएफ में भी पैसा लगातार बढ़ता जा रहा है और भारत में है ना, भारत अब आने वाले कई सालों तक बहुत कुछ चीज़ें खरीद सकता है। जैसे आपको पता होगा 1991, 1991 में तो भारत के पास में फॉरेन रिजर्व लगभग समाप्त हो चुका था, तो आज जो है ना भारत जो है भविष्य में आसानी से कुछ भी खरीद सकता है। तो ये पॉइंट आपको एक क्लियर हो गया होगा, है ना। तो लगभग मैंने आपसे जो भी मेरे को डिस्कस करना था डिस्कस कर लिया है। एक लास्ट पॉइंट और डिस्कस कर लेता हूँ कि फेसबुक जो है उसने क्या है, पिछले दिनों में आपने देखा होगा कि फेसबुक, यूट्यूब, टिकटॉक, ये जितने भी सोशल मीडिया नेटवर्किंग साइट है वहाँ पर कोई कंटेंट को ध्यान ही नहीं देता, कोई कुछ भी पोस्ट कर रहा है, गलत पोस्ट कर रहा है, भ्रामक तथ्य पोस्ट कर रहा है। तो कंटेंट को ओवरसाइट करने के लिए भारत के, भारत वैसे तो बहुत सारे लोगों को इन्होंने चुना है, भारत के सुधीर कृष्ण स्वामी जो कि एक है ना बिजनेस लॉ स्कूल बेंगलुरु से संबंधित है ये जो शख्स हैं, इनको जो है ना कंटेंट के ऊपर निगरानी रखने के लिए इनको चुना गया है। तो देखो फेसबुक पर कोई भी आपत्तिजनक पोस्ट नजर आए तो ओवरसाइट बोर्ड बनाया है और उसमें भारतीय को भी शामिल किया है, सुधीर कृष्ण स्वामी। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है एग्जाम के लिए, है ना, आप याद रखेंगे इस बात को।
और है ना, दुनिया के अलग अलग देशों के प्रधानमंत्री, जैसे डेनमार्क के प्रधानमंत्री को चुना है, नोबेल शांति पुरस्कार विजेताओं को चुना है, और इस तरह से जो है ना 27 देशों के 20 अलग अलग लोगों को शामिल किया है इसमें। तो फेसबुक के अनुसार एक स्वतंत्र बोर्ड है और ये क्या करेगा, क्योंकि आपको पता होगा फेसबुक, इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप ये तीनों फेसबुक के ही हैं, है ना। तो आपत्तिजनक कंटेंट पर नज़र रखने के लिए, है ना, है ना, तो ऐसे मामलों में कंपनी के सीईओ मार्क जुकरबर्ग ने फैसलों को भी पलट सकेगा। यहाँ तक कि ये इतना स्वतंत्र होगा कि मार्क जुकरबर्ग भी कुछ चाहते हैं ना, जो कि इसके सीईओ है, मुख्य है, है ना, उनके भी जजमेंट को, फैसलों को ये पलट सकते हैं। तो ये बात एक याद रखनी है। तो देखिए आपको ये बात एकदम क्लियर हो गई। तो आपको क्या याद रखना है, सुधीर कृष्ण स्वामी, ये शब्द याद रखना है, है ना। Do share, है ना, आप लोग जो है ज़रूर शेयर करें और अपने दोस्तों साथियों के साथ जो है ना ज़रूर मेरे चैनल को शेयर करा करें। उनको सब्सक्राइब करने के लिए कंटेंट जो है ना आप शेयर कर सकते हैं। शेयर का बहुत ही सिंपल सा है आइकन। आप लोगों को कई बार समस्या होती है कि है ना किसी तरह का चैनल का लिंक नहीं मिलता है या किसी भी जो है वीडियो का लिंक नहीं मिलता, तो आप मेरे जो है चैनल पे जाएं, सबसे पहले प्लेलिस्ट में जाएं और प्लेलिस्ट में जाके क्या है किसी भी जो है वीडियो को सुन सकते हैं। So thank you very much, wish you all the best, God bless you all.